बढ़ते हैं आगे। भोपाल से ही एक और खबर है जहां पर बाढ़ के हालात पर बोले मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान। हेलीकॉप्टर से रेस्क्यू किया जा रहा है, 2300 लोगों को सुरक्षित निकाला गया है, ये मुख्यमंत्री ने जानकारी दी है। और साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि तेजी से रेस्क्यू का कार्य चल रहा है। शिवराज विदिशा में 1200 लोगों को यहाँ राहत दी गई है, ये बात भी उनकी ओर से कही गई है। तो विदिशा में 1200 लोगों को राहत पहुंचाई गई है, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने तमाम बातों की जानकारी दी।
जिलों विदिशा, राजगढ़, गुना, रायसेन, सीहोर, नर्मदापुरम, Jabalpur कुल अगर देखें तो मध्य Madhya Pradesh और पूर्वी Madhya Pradesh में वर्षा ने पिछले सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। इसके कारण बांध लबालब भरे हैं, कई बांधों के गेट खोलने पड़े हैं और कई जगह नदियां खतरे के निशान के ऊपर बह रही है। विदिशा जिले में बेतवा नदी और बेतवा की सहायक नदियां उफान पर हैं, कई गांव घिरे हुए हैं। गुना में पार्वती नदी भी खतरे के निशान के ऊपर बह रही है और कुछ गांवों में जल भराव की स्थिति है। अब नर्मदा जी में जल स्तर कई जगह कम हो रहा है, लेकिन निवावर जैसे स्थानों पर बढ़ भी रहा है। कल से लगातार मैं स्थिति पर नजर रखे हुए हूं। रात को भी सिचुएशन रूम से, रात सवेरे भी सारे जिलों से जुड़ के हमने हर आवश्यक कदम उठाने का प्रयास किया है। भोपाल की सड़कों में मैं रात पर रात में भी घूमा था। इन सभी जिलों में असामान्य वर्षा हुई है। प्रशासन लगातार सक्रिय है। विदिशा में लगातार कई गांवों में रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहे हैं। विदिशा और गुना जिले के 25 गांव बाढ़ में घिरे हुए हैं। अभी हमने प्लान किया है कि विदिशा और गुना जिले के दस गांवों में जो लोग घिरे हुए हैं उनको दो हेलीकॉप्टर के माध्यम से एयर लिफ्ट किया जाएगा और वहां हेलीकॉप्टर भेजे जा रहे हैं। राजगढ़ जिले में आठ राहत शिविरों में पांच सौ लोगों को ठहराया गया है। काली सिंध, पार्वती, चंबल नदी के जलस्तरों पर भी हम निरंतर नजर रख रहे हैं। एनडीआरएफ की टीमें और एसडीआरएफ की टीमें लगातार रेस्क्यू ऑपरेशन में लगी हुई है। नर्मदापुरम में एनडीआरएफ की दो टीम, विदिशा में दो, Jabalpur में एक, सीहोर में एक, भोपाल में एक, गुना में एक और ऐसी एसडीआरएफ की विदिशा में चार, राजगढ़ में दो, गुना में तीन, ये टीमें लगातार रेस्क्यू ऑपरेशन चला रही है। बोट के माध्यम से, नाव के माध्यम से लोगों को निकालने का काम कर रही है। हमने एयरलिफ्टिंग की व्यवस्था के लिए एक हेलीकॉप्टर रवाना कर दिया, दूसरा हेलीकॉप्टर भी आ रहा और तीसरा भी हमने बुलवाया है। आगर मालवा, रतलाम, शाजापुर, इन जिलों में भी हम लगातार नजरें रखे हुए हैं और नीचे स्थान पर जो लोग हैं उन्हें ऊपर बसाने का लगातार हम प्रयास कर रहे हैं। मैं सभी प्रदेशवासियों से कहना चाहता हूं जो बाढ़ से प्रभावित है, संकट की घड़ी में मैं, प्रदेश की सरकार आपके साथ खड़ी है। हम राहत और बचाव के कामों में भी कोई कसर नहीं छोड़ेंगे और उसके बाद जो नुकसान हुआ है उस नुकसान की भरपाई करने का भी भरपूर प्रयास करेंगे। आप धैर्य और संयम से काम लें। मैं भी बाढ़ पीड़ित क्षेत्रों में निकल रहा हूं और आपके साथ पूरा प्रशासन, सरकार और मैं खड़ा हूं।